ट्रांसफ़र पोस्टिंग को लेकर बिहार के शिक्षक चले कोर्ट। ACS doctor S Siddharth पर हुआ परिवाद दायर और नियोजित शिक्षक बने रहेंगे वरीय। खबर देखने वाले तमाम दर्शक बंधुओं को एसके चौधरी का प्यार भरा नमस्कार और आदाब। दोस्तों, बिहार के तमाम नियोजित शिक्षक जो कि सक्षमता उत्तीर्ण होकर इस आशा में बैठे हैं कि शिक्षा विभाग द्वारा किस तिथि को उनका विद्यालय आवंटित किया जाएगा और उन्हें विशिष्ट शिक्षक बनाते हुए राजकर्मी का दर्जा प्रदान किया जाएगा, लेकिन शिक्षा विभाग की उदासीनता ने शिक्षकों को मजबूर कर दिया है कि उन्हें किसी न किसी रूप में अपना अधिकार पाने के लिए नई राह अपनानी होगी, जिसके तहत ही बिहार के नियोजित शिक्षकों की ओर से कोर्ट का शरण लेने का मन बना लिया गया है। वहीं दोस्तों, कई और भी ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर बिहार के शिक्षक कोर्ट के शरण में चले गए हैं और शिक्षा विभाग के सामने बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी है। इससे पहले कि इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल susatyavachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लेंगे। दोस्तों, आइए मुद्दे पर हम बात करते हैं कि सबसे पहले बिहार के वो तमाम नियोजित शिक्षक जो कि वर्षों से कार्यरत हैं और वर्षों से अपनी सेवा दे रहे हैं, लेकिन शिक्षा विभाग द्वारा एक पत्र जारी करते हुए तमाम वैसे माध्यमिक विद्यालय जिसमें नियोजित शिक्षक प्रभारी के रूप में कार्यरत थे, उनको प्रभार छोड़ते हुए बीपीएससी के माध्यम से बहाल शिक्षकों को प्रभार ग्रहण करने संबंधी आदेश जारी कर दिया था। यानी स्पष्ट रूप में कह दिया जाए तो शिक्षा विभाग द्वारा बीपीएससी के माध्यम से बहाल शिक्षकों को वरीयता दे दी गई थी और नियोजित शिक्षकों को कनीय करार दे दिया गया था, जिस पर बहुत बवाल भी मचा था। चारों तरफ से आवाज़ें उठनी शुरू हो गई थी, नियोजित शिक्षकों ने बवाल भी काटा था, परंतु शिक्षा विभाग द्वारा इस पर कोई भी संज्ञान नहीं लिया गया, न ही नियोजित शिक्षकों के वर्षों की सेवा का ख्याल रखा गया। अंततः नियोजित शिक्षकों ने अपने अधिकारों को पाने के लिए कोर्ट का शरण ले लिया है और कोर्ट से ही शिक्षकों को निश्चित रूप से वरीय रहने संबंधी न्याय मिलेगा और वे सभी के सभी शिक्षक अपने पद पर बने रहेंगे। बताते चले दोस्तों कि शिक्षकों द्वारा नियोजित शिक्षकों को कनीय करार देने संबंधी एक मुकदमा दायर किया गया है, जिसकी सुनवाई 7 अक्टूबर 2024 को है और 7 अक्टूबर 2024 को क्या कुछ सुनवाई के दौरान माननीय पटना उच्च न्यायालय द्वारा संज्ञान लेते हुए आदेश जारी किया जाता है, यह देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। क्योंकि दोस्तों, अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ के कार्यकाल में पहली बार शिक्षक कोर्ट के शरण में गए हैं और कोर्ट के शरण में जाने के बाद अगर नियोजित शिक्षकों को जीत मिल जाती है, नियोजित शिक्षक वरीय रह जाते हैं, तो निश्चित रूप से एसीएस डॉक्टर एस सिद्धार्थ को बहुत बड़ा झटका लगेगा। स्पष्ट है दोस्तों कि नियोजित शिक्षकों के पक्ष में निश्चित रूप से माननीय पटना उच्च न्यायालय का आदेश जारी किया जाएगा, क्योंकि BPSC के माध्यम से बहाल शिक्षकों के लिए जो भी आदेश निर्गत किया गया था कि वो प्रभार ग्रहण करेंगे, उसका कोई आधार ही नहीं था। बिना आधार के ही वो पत्र जारी कर दिए गए थे और बीपीएससी के माध्यम से बहाल शिक्षकों को वरीय करार दे दिया गया था। क्योंकि अगर सेवा संहिता की भी बातें की जाए तो भले ही बीपीएससी से बहाल शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा प्रदान कर दिया गया है, परंतु नियोजित शिक्षक राजकर्मी न होते हुए भी आज की तारीख में उन शिक्षकों की सेवा संहिता से काफ़ी वरीय है। क्योंकि जहां बीपीएससी से बहाल शिक्षकों को वर्तमान में सिर्फ व सिर्फ तीन प्रकार की ही छुट्टी प्रदान की गई है, उनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग नीति नहीं है, उनके लिए क्या कुछ प्रोन्नति का अवसर प्रदान किया जाएगा, इसके लिए कोई ठोस रणनीति नहीं है। वहीं नियोजित शिक्षकों के बारे में बातें किया जाए तो निश्चित रूप से भले ही स्थानीय निकाय से संबंधित ही नियमावली क्यों न हो, लेकिन एक ठोस रणनीति के तहत इनका नियमावली तैयार किया गया है, जिसके आधार पर शिक्षकों को वर्तमान में अर्जित अवकाश, चिकित्सा अवकाश, मातृत्व अवकाश, मेडिकल की सुविधा, अध्ययन अवकाश इत्यादि प्रकार के लाभ शिक्षकों को दिए जा रहे हैं, परंतु बीपीएससी के माध्यम से बहाल शिक्षक अभी तक इन तमाम सुविधाओं से वंचित है। तो कहने का अर्थ ये हुआ दोस्तों कि जिनकी सेवा संहिता ही अभी तक नहीं है, आखिर शिक्षा विभाग द्वारा उन्हें वरीय कैसे करार दे दिया गया था। निश्चित रूप से इन तमाम बिंदुओं पर कोर्ट के द्वारा गंभीरतापूर्वक विचार करते हुए शिक्षा विभाग के उस आदेश को पलटा जाएगा और नियोजित शिक्षकों को अपने ही पद पर बने रहने का आदेश दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले भी निश्चित रूप से कोर्ट द्वारा यह स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि जब तक कि इस पर सुनवाई नहीं हो जाती तब तक शिक्षक अपने ही पद पर बने रहेंगे। यानी जो भी नियोजित शिक्षक प्रभारी प्रधानाध्यापक के रूप में कार्य कर रहे हैं वे सभी के सभी शिक्षक अपने पद पर बने रहेंगे। दोस्तों, एक बात मैं कहना चाहूँगा कि कोई भी बीपीएससी शिक्षक इन बातों को अन्यथा नहीं लेंगे। हमेशा ही शिक्षा विभाग दोनों ही कोटियों के शिक्षकों को उलझाने का प्रयास कर रही है। नियम आखिर नियम होता है। सरकार और शिक्षा विभाग का काम है कि कभी नियोजित शिक्षकों को प्रताड़ित किया जाए तो कभी बीपीएससी से बहाल शिक्षकों को प्रताड़ित किया जाए। जरा सोचने की बात है कि अगर बीपीएससी के माध्यम से बहाल शिक्षकों के प्रति अगर बिहार सरकार और शिक्षा विभाग की सहानुभूति है तो आखिर चार चार सौ किलोमीटर दूरी पर वे सभी के सभी शिक्षक आज की तारीख में नौकरी करने को मजबूर है। आखिर उनके लिए स्थानांतरण नीति को क्यों नहीं लागू करती है? हर हाल में बिहार के तमाम शिक्षकों की कोटि को शिक्षा विभाग आज की तारीख में प्रताड़ित कर रही है, उनके ऊपर सिर्फ व सिर्फ शिकंजे कस रही है। इसलिए तमाम शिक्षकों को इन तमाम बिंदुओं पर विचार करते हुए अपने अधिकारों के लिए आपस में एकजुटता बनाए रखना ही उनकी सबसे बड़ी बुद्धिमानी होगी। वहीं दोस्तों, एक और मुद्दे हैं कि शिक्षकों का ट्रांसफ़र एवं पदस्थापन के मुद्दे, जिसको लेकर बिहार के सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षक काफ़ी परेशान है और शिक्षा विभाग पर निर्भर है। परंतु शिक्षा विभाग द्वारा बार बार शिक्षकों को निराश ही किया जाता है, उनकी एक भी बातों पर विचार नहीं किया जाता है, जिसे देखते हुए सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षकों ने पिछले माह भी 24 सितंबर दो 2024 को टीईटी एसटीटी शिक्षक संघ की ओर से यह सरकार को हिदायत दी थी कि अगर सरकार और शिक्षा विभाग सितंबर 2024 के अंत तक ट्रांसफ़र एवं पोस्टिंग नीति को लागू नहीं करती है तो आने वाले अक्टूबर महीने से शिक्षकों द्वारा आंदोलन किया जाएगा। दोस्तों, टीईटी और एसटीईटी की ओर से 2 अक्टूबर गांधी जयंती के अवसर पर मौन जुलूस भी निकाला गया था, जो कि बेगूसराय जिले में सबसे ज़्यादा प्रभावी देखने को मिला था। शिक्षकों ने मौन जुलूस निकालकर सरकार को आगाह किया था और शिक्षा विभाग के पास यह संदेश भेजने की कोशिश की थी कि हम सभी को जल्द से जल्द राजकर्मी का दर्जा प्रदान किया जाए और बीपीएससी से बहाल शिक्षकों को अविलंब ट्रांसफ़र किया जाए। परंतु उसके बाद भी शिक्षा विभाग कुछ नहीं सुनी, कुछ भी विचार नहीं की। उसके बाद शिक्षकों के स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक संघ की ओर से एक बार फिर से सरकार और शिक्षा विभाग को चेतावनी दे डाली गई है। उनकी ओर से स्पष्ट शिक्षा विभाग को संदेश दे दिया गया है कि अगर शिक्षा विभाग शिक्षकों को इसी तरह दिन प्रतिदिन टालती नजर आती है तो बिहार के शिक्षक चुकेंगे नहीं और अब कोर्ट का सहारा लेंगे। शिक्षक संघ की ओर से पूर्णतः तैयारी भी कर ली गई है और बहुत ही जल्द ट्रांसफ़र और पोस्टिंग मुद्दे को लेकर माननीय पटना उच्च न्यायालय में मुकदमा दायर कर दिया जाएगा। अब सवाल यहाँ पर यह भी खड़ा होने लगा है कि आखिर जब पदस्थापन एवं स्थानांतरण नीति को लेकर कोर्ट में मुकदमे दायर कर दिए जाएंगे तो क्या शिक्षक सुरक्षित हो जाएंगे? क्या शिक्षकों का पदस्थापन जल्द संभव हो सकेगा? क्या बीपीएससी से बहाल शिक्षकों का स्थानांतरण बहुत जल्द संभव हो सकेगा? दोस्तों, यहाँ पर प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है और कई शिक्षक बंधुओं की ओर से ये बातें कही जाती है कि कोर्ट में चले जाने के बाद एक बार फिर से यह अधर में चला जाएगा। लेकिन दोस्तों, हम कहना चाहेंगे और हमारा विश्लेषण कहता है कि सरकार यूं भी शिक्षकों को छल रही है और दिन प्रतिदिन टालते नजर आ रही है। शिक्षकों को निश्चित रूप से चाहिए कि अब कोर्ट का ही सहारा लिया जाए, लेकिन कोर्ट जाने से पहले निश्चित रूप से एक बार माननीय शिक्षा मंत्री से मुलाकात अवश्य कर लिया जाना चाहिए और उनकी ओर से और उनसे भी आश्वस्त हो जाना चाहिए। हालांकि शिक्षा मंत्री भी इन बातों को जान चुके हैं कि अब बिहार के शिक्षक रुकने वाले नहीं है, कोर्ट का सहारा लेंगे। लेकिन देखना होगा कि आखिर सूझबूझ के साथ बिहार के शिक्षक संघ कहां तक अपना काम निकालते हैं और शिक्षा विभाग को कहां तक चुनौती दे देने में सक्षम होते हैं। वहीं दोस्तों, एक और परिवाद दायर किया गया है एसीएस डॉक्टर एस सिद्धार्थ के ऊपर और साथ ही साथ माध्यमिक शिक्षा सचिव के ऊपर भी यह परिवाद दायर किया गया है। इतना ही नहीं, मुजफ्फरपुर जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी के ऊपर भी यह परिवाद दायर किया गया है। यह परिवाद सुधीर कुमार ओझा नामक एडवोकेट द्वारा दायर किया गया है। उनका कहना था कि पूरे भारत में कोई ऐसा कार्यालय नहीं था जहां की 2 अक्टूबर 2024 को गांधी जयंती के शुभ अवसर पर कार्यालय बंद नहीं थे, लेकिन बिहार में सिर्फ व सिर्फ एक शिक्षा विभाग ही ऐसी थी जिस दिन तमाम विद्यालय खुले हुए थे। ना तो शिक्षकों को छुट्टी दी गई थी और ना ही वहां नामांकित छात्रों को छुट्टी प्रदान की गई थी। इन तथ्यों के आधार पर एडवोकेट सुधीर कुमार ओझा द्वारा एसीएस और माध्यमिक शिक्षा सचिव साथ साथ जिला शिक्षा पदाधिकारी मुजफ्फरपुर के ऊपर परिवाद दायर किया गया है। अब निश्चित रूप से इन बातों को स्पष्ट करना होगा, कोर्ट के सामने इसके संबंध में स्पष्टीकरण देना होगा कि आखिर पूरे देश के कार्यालयों में जिस तिथि को छुट्टी थी, बिहार के शिक्षा विभाग के कार्यालय उस तिथि को क्यों खुली हुई थी। लेकिन इस क्रम में हम बताते चले दोस्तों कि एसीएस के पास एक ठोस सबूत भी मौजूद है और उनके पास जवाब भी मौजूद है। वह सिर्फ एक लाइन में ये जवाब दे सकते हैं कि इससे पहले भी बिहार के सभी प्रकार के विद्यालय गांधी जयंती के शुभ अवसर पर खुले रहे थे। उस तिथि को छात्रों द्वारा हर्षोल्लास के साथ गांधी जयंती मनाया जाता है, जिसमें शिक्षकों की भी सक्रिय भूमिका होती है। और पूर्व की तरह भी इस बार 2 अक्टूबर 2024 को भी बिहार के विद्यालय खुले हुए थे और वहाँ भी गांधी जयंती का समारोह बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया था। तो इन तथ्यों के आधार पर एसीएस बच सकते हैं, उनके पास ठोस सबूत है। लेकिन इतना तो ज़रूर है कि जब शिक्षकों ने अब एसीएस को चैलेंज देना शुरू कर दिया है, सिर्फ शिक्षक ही नहीं बिहार के अन्य आम जनता के द्वारा भी अब परिवाद दायर किया जा रहा है। वहीं शिक्षकों द्वारा भी पदस्थापन एवं स्थानांतरण नीति को लेकर मुकदमा दायर किया जाता है। तो निश्चित रूप से अब एसीएस डॉक्टर एस सिद्धार्थ को इन बिंदुओं पर सोचना होगा कि ऐसा ना हो कि मेरे कार्यकाल में पूरा शिक्षा विभाग ही मुकदमों से भर जाए और शिक्षक कोर्ट में ही उलझ कर रह जाए। लेकिन क्या कुछ होता है वह आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल आज की खबर बस इतना ही। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करते हुए तमाम दोस्तों के पास शेयर कीजिए और अब दीजिए अपने ही दोस्त एस के चौधरी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।